परमेश्वर का विरोधी, जो बहुत ही महत्वपूर्ण मुख्य रूप से उसके प्लान, परमेश्वर के प्लान, उसके सब कारनामे जो प्रभु करते हैं, उसका जो विरोधी है वो है शैतान। और उसको कई प्रकार के नामों से जाना जाता है, लेकिन हमारे आजकल के ज़माने में और बाइबल के जो वचन है उसके अनुसार शैतान की संज्ञा उसे दी जाती है। वो शुरू से विद्रोही, झूठ बोलने वाला, मर्डरर, हत्या करने वाला और परमेश्वर का वचन का विरोधी है। और कभी-कभी वो लोगों को फंसाने के लिए अलग-अलग तरीके आजमाता है, ताकि विशेष करके जो लोग प्रभु यीशु मसीह को प्यार करते हैं, प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलते हैं, कि उनको किस प्रकार से फंसाए। और उसी को ध्यान में रखते हुए आज जो मेरा टॉपिक है, जैसे कि आप देख रहे हैं शीर्षक, धोखा देने वाली आत्मा या धोखा वाली आत्मा, जो परमेश्वर के वचन में लिखा हुआ है कि वो शैतान की आत्मा है। और वो कभी-कभी अलग-अलग रूप से लोगों को फंसाने के लिए, टेम्प्ट करने के लिए, परीक्षा में डालने के लिए अलग-अलग तरकीबें वो आजमाता है। और कभी-कभी वो ऐसे स्वर्गदूत के रूप में आता है जैसे कि मानो बिल्कुल साफ सफेद और जैसे बोलते हैं ना कि प्रकाशमय, लेकिन अंदर बिल्कुल काला और बिल्कुल पाप से भरा हुआ शैतान होता है। इसी को बताते हुए हम पढ़ते हैं दूसरा कुरिन्थियों उसका ग्यारह अध्याय तेरह से पंद्रह। दूसरा कुरिन्थियों उसका ग्यारह अध्याय तेरह से पंद्रह। क्योंकि ऐसे लोग झूठे प्रेरित और छल से काम करने वाले और मसीह के प्रेरितों का रूप धरने वाले हैं। और यह कुछ अचंभे की बात नहीं, क्योंकि शैतान आप भी ज्योतिर्मय स्वर्गदूत का रूप धारण करता है। इसलिए यदि उसके सेवक भी धार्मिकता के सेवकों जैसा रूप धरें तो कुछ बड़ी बात नहीं, परंतु उनका अंत उनके कामों के अनुसार होगा। यहाँ पर हम देखते हैं मेरे भाई बहनों कि कभी-कभी शैतान ज्योतिर्मय स्वर्गदूत के समान हमें परीक्षा में डालने के लिए, हमारी बातों को काटने के लिए, परमेश्वर के वचन के विरोध में आने के लिए वो हमसे कई प्रकार से वो आता है। और हमें पहचानना है, मुझे पहचानना है, आपको पहचानना है, विशेषकर जो विश्वासी हैं उनको पहचानना। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर इस पिक्चर में जो मैंने लिखा है ज्योतिर्मय स्वर्गदूत, और उसके कई रूप है, बड़ा अच्छा रूप दिखता है। अरे साहब, ऐसा लगता है कि वाह वाह वाह, यही व्यक्ति है जिसकी आज्ञा माननी चाहिए। लेकिन असली में ये शैतान है जो स्वर्गदूत का रूप धारण करके लोगों को बहकाता है, धोखा देता है, झूठ बोलता है और तरह-तरह के पाप करवाने को उकसाता है।
इसी बात को ध्यान में रखते हुए उत्पत्ति की किताब में जब हम पढ़ते हैं, जब से सबसे पहले जब पाप आया, कभी-कभी हम पूछते हैं यार पाप आया तो आया क्यों? अगर पाप ना आता ना तो हमारी आजकल की ये जो दशा है और दिशा है वो ऐसी नहीं होती। और आप जानते हैं चारों तरफ पाप का हाहाकार मचा हुआ है। चाहे आप किसी भी समाज में चले जाएं, किसी देश में चले जाएं, हर जगह पाप का हाहाकार है। और ये इसको करने वाला कौन है? यही स्वर्गदूत, ज्योतिर्मय स्वर्गदूत, जो आ, लाइट का जो एंजल है या प्रकाश का जो स्वर्गदूत है, वो हमें बहकाने आता है। शुरू में वो बहुत अच्छा दिखता है, लोगों को भाता है, लेकिन अंदर उसमें पाप भरा रहता है। तो उसी प्रकार से पाप जब शुरू में हुआ तो उसने तीन विशेष बातों पर आदम, आदम और हवा को बहकाया, और इसी को हम देखेंगे। मैं आपके लिए पढ़ूंगा उत्पत्ति की किताब। आइए हम उत्पत्ति की किताब देखेंगे और उसका तीन अध्याय और उसका एक से पांच पद। उत्पत्ति उसका तीन अध्याय एक से पांच पद। और देखिए कैसे शैतान हवा को बहकाता है। यहोवा परमेश्वर ने जितने बनायले पशु बनाए थे उन सब में सर्प या सांप धूर्त था, और उसने स्त्री से कहा, क्या सच है कि परमेश्वर ने कहा तुम इस वाटिका के किसी वृक्ष का फल ना खाना? स्त्री ने सर्प से कहा, इस वाटिका के वृक्षों के फल हम सब खा सकते हैं, पर जो वृक्ष वाटिका के बीच में है उसके फल के विषय में परमेश्वर ने कहा है कि ना तो तुम उसको खाना और ना उसको छूना, नहीं तो मर जाओगे। तब सर्प ने स्त्री से कहा, तुम निश्चय न मरोगे, वरन परमेश्वर आप ही जानता है कि जिस दिन तुम उसका फल खाओगे उसी दिन तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी और तुम भले बुरे का ज्ञान पाकर परमेश्वर के तुल्य हो जाओगे। और हम देखते हैं यहाँ पर आगे चल करके कि आ, स्त्री ने देखा कि यार फल बड़ा टेम्पटिंग है, बुद्धि देने लायक है, मन भाव भावुक है और सब कुछ है। उसने तोड़कर खाया और अपने पति को भी दिया। और इस प्रकार से पाप इस दुनिया में आया, क्योंकि पाप वो होता है जब हम परमेश्वर का वचन तोड़ते हैं। और स्त्री ने ये परमेश्वर का वचन तोड़ा और उसने आदम को दिया और आदम ने भी इस वचन को तोड़ा जो परमेश्वर ने कहा कि ना खाना। खैर वो तो बात की बात है, लेकिन यहाँ पर जो फुसफुसाने वाला है, जो धोखा देने वाली आत्मा है, जो झूठ बोलने वाली आत्मा है, जो पाप की जो आत्मा है, वो है शैतान।
पहले तो उसने क्या किया? परमेश्वर के वचन पर संदेह किया। ये देखिए, ये वही ज्योतिर्मय स्वर्गदूत है जो परमेश्वर के वचन के खिलाफ जा रहा है, गया है। उत्पत्ति उसका तीसरा अध्याय और उसका हम देखते हैं पहला पद। अब पता नहीं कई जगहों पर सांप की बड़ी पूजा होती है, सर्प की बड़ी पूजा होती है, लेकिन यहाँ पर जो पशु बनाए गए थे उसमें सबसे ज्यादा चालाक और धूर्त जो था वो था सांप या सर्प। और उसने क्या कहा, स्त्री से क्या कहा, सुनिए। क्या सच है? पहले ही प्रश्न उसने, उसने उठा लिया, क्या सच है कि परमेश्वर ने कहा तुम इस वाटिका के वृक्ष, किसी वृक्ष का फल न खाना? जब भी हम परमेश्वर के वचन पर संदेह करते हैं तो पाप आ जाता है। सुनिए फिर से, वचन पर संदेह करना, परमेश्वर के वचन पर संदेह करना, शक लाना, डाउट करना, ये पाप है, धोखा है। और कभी-कभी विश्वासी लोग इस धोखे में फंस जाते हैं। जी हाँ, फंस जाते हैं। तो पहली बात हम देखते हैं शैतान ने क्या किया, स्त्री के मन में संदेह पैदा कर लिया। अरे ऐसा नहीं, क्या है, वो तो झूठ बोल रहा है, संदेह करना है, ठीक है। फिर दूसरी बात हम देखते हैं, उसने क्या किया, वचन को तोड़ा और मरोड़ा, मतलब जो वचन था उसको घुमा दिया, जो असली जो वचन था, है ना। और इसको भी हम देखते क्या लिखा हुआ है, क्या सच है कि परमेश्वर ने तुम इस वाटिका किसी वृक्ष का फल ना खाना? स्त्री ने सर्प से कहा, इस वाटिका के वृक्षों का फल हम तो खा सकते हैं, पर जो वृक्ष वाटिका के बीच में उसके फल के विषय में परमेश्वर ने कहा है कि तो उसको न खाना, उसको ना छूना, छूना शब्द तो नहीं आया खाने के बारे में। अब ये संदेह और ये जो आया है तोड़ना मरोड़ना, ये कहाँ से आया है? अरे साहब, शैतान की फुसफुसाहट से, शैतान के शब्दों से जो पहले ही उसने वचन में संदेह दिया और इस प्रकार से उसने वचन को तोड़ा और मरोड़ा। तो पहले हम देखते हैं कि उस वचन को संदेह की दृष्टि से दिखाया स्त्री को, हवा को। उसके बाद उसने वचन को थोड़ा मरोड़ा, ट्विस्ट किया सच्चाई को। जब ट्विस्ट करते हैं ना सच वचन को, तो वो झूठ बन जाता है। जी हाँ। और फिर तीसरी बात हम देखते हैं जो पाया जाता है चौथे पद में।
तब सर्प ने स्त्री से कहा, तुम निश्चय न मरोगे। उसने क्या किया? वचन का तिरस्कार किया। वचन का तिरस्कार किया, डिनाइंग गॉड्स वर्ड, कि तुम कभी नहीं मरोगे। और उसके बाद तो मर गए। शारीरिक मौत तो है ही हुई, उसके साथ ही साथ आत्मिक मौत भी हो गई। जी हाँ, तब सर्प ने स्त्री से कहा, तुम निश्चय ना मरोगे, वरन परमेश्वर आप जानता है कि जिस दिन तुम उसका फल खाओगे उसी दिन तुम्हारी आँखें खुल जाएँगी और तुम भले बुरे का ज्ञान पाकर परमेश्वर के बराबर हो जाओगे। जैसा वो उसने सोचा था कि मैं भी परमेश्वर के बराबर हो जाऊँगा, उसने सोचा था। पहले तो वो खुद ही स्वर्गदूत था, हम पढ़ते हैं यशायाह की किताब में, वो अलग बात है, वहीं से शुरुआत हुई। और उसने कहा मैं परमेश्वर के तुल्य हो जाऊँगा, मैं मेरी सब लोग आराधना करेंगे, और बस वो घमंड से नीचे गिर गया। ठीक है, और वैसी एग्जैक्टली ये बात वो हवा को भी बोल रहा है, उसके इमोशन से खेल रहा है, उसकी भावनाओं से खिलवाड़ करके उसने उसको गिरा दिया। और उसके साथ साथ उसका पति आदम उसको भी गिरा दिया और वे पाप में गिर गए। तो यहाँ पर तीन चीजें हम देखते हैं मेरे प्रियो। जब शैतान आता है अपने धीमी आवाज में या जोर वाली आवाज में, चमक वाली आवाज में, और अपने आप को ऐसा दर्शाता, वाह वाह क्या बात है, बड़ा बुद्धिमान है, देखने में बहुत खूबसूरत है, है ना, बहुत अच्छा है, स्मार्ट है। लेकिन यह शैतान की चालाकी है कि पहले वो वचन पर संदेह करता करवाएगा आपको, फिर गलत रीति से वो तोड़ मरोड़ करके पेश करेगा, और तीसरी बात वो वचन का तिरस्कार करेगा, जैसा हम देखते हैं। और पहला पाप यही हुआ, यही हुआ पहला पाप ज्योतिर्मय स्वर्गदूत का। और तब से लेकर के आज तक हम सब इस पापी दशा में रहते हैं। हालाँकि जो विश्वासी हैं वो पापी दशा से निकल करके प्रभु परमेश्वर के मार्ग में आ चुके हैं। परमेश्वर का धन्यवाद हो। तो हम देखते हैं कि कैसा ये शैतान कभी-कभी हमें बहकाता है। और इसीलिए लिखा हुआ है कि पहला यूहन्ना दो पंद्रह सोलह में कि आ, जो भी चीजें संसार की हैं, शरीर की अभिलाषा, आँखों की अभिलाषा और जीविका का घमंड, इससे दूर रहें, क्योंकि ये शैतान की चालाकियाँ हैं लोगों को फंसाने के लिए, विश्वासियों को गिराने के लिए उनके विश्वास में। आप लोग होशियार रहिए मेरे प्रियो। शैतान कभी ऐसी जो झूठे झूठे बातें, परमेश्वर के वचन के विरोध में बातें, कुछ ऐसे झूठे भविष्यद्वक्ता भी आ गए हैं, झूठे टीचर्स भी आ गए हैं, आ, जो यीशु मसीह के नाम में प्रचार करेंगे, असली में वो वचन नहीं, झूठ का प्रचार करते हैं। आजकल आप देखते हैं कई जगह पे इतना भरमार हो गया है बाइबल में से चीजों को बताना कि कई लोगों ने ट्विस्ट कर दिया है परमेश्वर के वचन को। आपका और मेरी जिम्मेदारी है, जो भी मैं सीखता हूं, सीखती हूं, क्या ये परमेश्वर के वचन के अनुसार है?
यदि नहीं है तो एकदम वहाँ से दूर भागना है, यीशु मसीह के नाम से निकालना है। अब यहाँ पर आदम और हवा जो थे वो तो गिर गए और हम जो उसकी संतान है हम सब वैसे बन गए। तो इसलिए होशियार रहिए। अब प्रश्न ये उठता है कि भाई हम कैसे जाने कि ये व्यक्ति जो मेरे से बोल रहा है ये शैतान की ओर से या पवित्र आत्मा की ओर से है। चलिए देख लेते हैं परमेश्वर का वचन क्या कहता है। पहली बात, पहला यूहन्ना उसका चार अध्याय दो और तीन पद, सुनिए क्या लिखा हुआ है। परमेश्वर की आत्मा को तुम इस रीति से पहचान सकते हो कि जो कोई आत्मा मान लेती है कि यीशु मसीह शरीर में होकर आया, आया है, वह परमेश्वर की ओर से है। और जो कोई आत्मा यीशु को नहीं मानती वह परमेश्वर की ओर से नहीं है। यही मसीह के विरोधी की आत्मा है जिसकी चर्चा तुम सुन चुके हो कि वह अब आने वाला है और अब भी जगत में है। ये बात यहाँ पर साफ रीति से बताई गई है प्रियो कि कैसे हम जाने कि जो हम सुनते हैं वचन से या पढ़ते हैं या कोई हमें बताता है, क्या ये परमेश्वर की ओर से? तो जो प्रभु यीशु मसीह को प्यार करते हैं, उसके वचन के अनुसार चलते हैं, ये पता पड़ जाता है कि हाँ ये यीशु मसीह का हमारा प्रभु, प्रभु का सच्ची आत्मा है। लेकिन जो प्रभु यीशु मसीह का इनकार करते, बोलते हैं कि अच्छा गुरु था, ये था, वो था, यीशु मसीह उनमें से एक मार्ग है, होशियार रहिए, होशियार रहिए, ये वचन नहीं सिखाता है ना। तो क्या ये व्यक्ति जो मेरे से बात कर रहा है, समझा रहा है, क्या ये प्रभु यीशु मसीह को पूर्ण रीति से उद्धारकर्ता के रूप में ग्रहण किया है, उसको अपने जीवन में आ, पहला स्थान दिया है? ये बहुत जरूरी है। इससे आप समझ जाएँगे कि ये सच्ची आत्मा पवित्र आत्मा के द्वारा है या मसीह के विरोधी है। दूसरी बात, बाइबल में क्या लिखा हुआ है कि आप मसीही लोगों को उनके फलों से पहचान जाएँगे। अब देखिए ना, कई प्रकार के पेड़ हैं फल के, आम है, केला है, संतरा है, नींबू है, अरे साहब दसियों तो पेड़ होते हैं, उनके पत्ते भी अलग होते हैं और तरह तरह की चीजें। लेकिन आप जब फल को देखते हैं, हाँ भाई ये केले का फल है, ये आम है, ये संतरा है, ये नींबू है या जो भी, तो आप उसे पहचान लेते हैं कि भाई ये फलाने फलाने फल का पेड़ है। उसी प्रकार से जब पवित्र आत्मा का फल, जब पवित्र आत्मा का जीवन हमारे जीवन में होता है तो वो फल दिखाएँगे, वो उस प्रकार का आत्मिक जीवन, वो यीशु मसीह का जीवन दिखाएँगे। इससे पता पड़ता है कि भाई इसमें प्रभु यीशु मसीह का डीएनए है, इसमें प्रभु यीशु मसीह का स्वभाव है, इसमें प्रभु यीशु मसीह का व्यक्तित्व है। तब हम उनकी भी सुन सकते हैं। ये, ये टेस्ट है। मैं आपके लिए पढ़ूँगा इसी से संबंधित दूसरा पतरस एक चार।
दूसरा पतरस और उसका पहला अध्याय चार पद लिखा हुआ है, जिनके द्वारा उसने हमें बहुमूल्य और बहुत ही बड़ी प्रतिज्ञा दी है, ताकि इनके द्वारा तुम उस सड़ाहट से, वो सड़ाहट जो बुरी आत्मा से, धोखे वाली आत्मा से, झूठ वाली आत्मा से है, पापी आत्मा से, उस सड़ाहट से छुटकर जो संसार में बुरी अभिलाषाओं से होती है, ईश्वरीय स्वभाव के सहभागी होते जाओ। और इसी कारण तुम सब प्रकार का यत्न करके अपने विश्वास पर सद्गुण और सद्गुण पर समझ और समझ पर संयम और संयम पर धीरज और धीरज पर भक्ति और भक्ति पर भाईचारे की प्रीति और भाईचारे की प्रीति पर प्रेम बढ़ाते जाओ। कितना अच्छा लिखा हुआ है ना। और इस तरह से हम यीशु मसीह के पहचान में आगे बढ़ते चाहे। इसी से संबंधित एक और पद मैं पढ़ना माँगता हूँ, शायद आप जानते भी होंगे, गलातियों उसका पाँच अध्याय और उसका मैं पढ़ना माँगता हूँ बाईस पद से लेकर के चौबीस पद तक। पर आत्मा का फल प्रेम, इसे पहचानेंगे कि ये प्रभु यीशु मसीह की आत्मा वाला व्यक्ति है, झूठी आत्मा वाला नहीं, सच्ची आत्मा वाला, पवित्र आत्मा वाली व्यक्ति है। पर आत्मा का फल प्रेम, आनंद, शांति, धीरज और दया, भलाई, विश्वास, नम्रता और संयम है। ऐसे ऐसे कामों के विरोध में कोई व्यवस्था नहीं। और जो मसीह यीशु के हैं, उन्होंने शरीर को उसकी लालसाओं और अभिलाषाओं समेत क्रूस पर चढ़ा दिया है। यदि हम आत्मा के द्वारा जीवित हैं तो आत्मा के द्वारा चले भी। कितना अच्छा लिखा हुआ है, कितना अच्छा लिखा हुआ है। ये मेरे प्रियो परमेश्वर का वचन है। इससे हम समझ लेते हैं कि जो व्यक्ति मेरे से बात कर रही है, कर रहा है वचन से, हम समझ लेंगे क्या ये परमेश्वर की ओर से है, क्या ये वचन के आधार पर है। जो शैतान की ओर से वचन के विरोध में जाएगा, जैसे आप मैंने शुरुआत में कहा, शैतान ने क्या किया, स्त्री को बहका दिया, वचन पर उसने संदेह करवाया, वचन को उसने तोड़ा मरोड़ा और वचन का तिरस्कार भी कर दिया। तो हम होशियार नहीं हैं, क्योंकि शैतान जो है वो कभी ज्योतिर्मय स्वर्गदूत के समान आएगा और कभी कभी फाड़ खाने वाले सिंह के सम-, समान भी आएगा। जी हाँ, आपको और मुझको इसमें सतर्क रहना है, क्योंकि आजकल की जो भरमाने वाली आत्मा है, झूठी आत्मा, झूठे शिक्षक, झूठी आराधना करने वाले, होशियार रहिए मेरे प्रियो। आप देखिए क्या ऐसे लोग परमेश्वर की ओर से हैं, जीवते परमेश्वर के लोग हैं? क्या वो प्रभु यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता माने हैं, प्रभु माने हैं? क्या उनका जीवन प्रभु यीशु मसीह के जीवन के समान है? आत्मा का फल है उनके जीवन में? ये सब चीजें हम हमेशा चेक करते रहे और इससे हम जानेंगे कि ये सच की आत्मा है या झूठी आत्मा है या धोखा देने वाली आत्मा है। आप और मैं विशेष करके इन दिनों में, अंतिम दिनों में जब हम ऐसे रहते हैं तो हमें परमेश्वर की जो अनुग्रह है, परमेश्वर का जो सामर्थ है, परमेश्वर की जो चाहत है हम हम सबों के लिए, वो हम में से होकर चलती रहे। सो प्रियो, हाँ, होशियार रहिए उस धोखा देने वाली आत्माओं से, हम्म, जो कई प्रकार से हमें फंसाने के लिए और हमें गिराने के लिए आती हैं। जैसे जैसे भी ये अगर आपको लगता है थोड़ा सा अंदर आत्मा में कि यार ये ठीक नहीं है, एकदम यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करें, कहिए प्रभु मेरी सहायता कर कि मैं इसको ना लूं और तेरे वचन पर मैं बना रहूं। परमेश्वर आपको इसमें आशीष प्रदान करें।